कि अन्रिविल मस्ट पीस मेरे पास है आज ब्लू लेवल तमने लेकर को पता चल गया होगा इसका दाम क्या है यानि प्राइस क्या है इट्स 28,000 रुपीज इन विज बिंगॉल तो सोच लिजे कि यह कितना पाफुल एक ब्रैंड है इतना एक्स्पेंसिव ब्रैंड फिर भी अगर आपके पास ब्लू लेवल है यानि आप अलग स्टेटर्स केड़ी करते है और प्राइस के साथ साथ मैं काफी सारे इंफर्मिशन आपको आज इस पर्टिकुलर प्रॉटक के बढ़े में दूंगा जॉन्यों का ब्लू हम लोग कभी पीते नहीं है ऑनिसली बता रहा ह है क्योंकि इतना एक्सपेंसिव इसकी आप योगे नहीं तो मैं भी किसी हद से जुगार करके लाया हूं मेरे एक फ्रिंड के साथ हाला कि ये दो साल पूराना है मेरा दोस्त दो साल पहले खड़ीता था पीता ही नहीं है मैं पीचुका हूं उसके घर में जाके एक बार और इतना एक्सपेंसिव इसकी सिर्फ गिफ्ट करने में मजा आता है तो इसलिए से बहुत सार वाराइटी मिलता है ये 750 ml का मिलता है 1.75 मिलीटर का भी मिलता है छोटे मिनीचर में मिलता है तो सब गीफ करते हैं हम लोग कभी इसको पीते नहीं है इतना प्यारा विसकी है ये और दो समय बोलूँगा कि हम लोग जो विसकी को पड़कते है वो एज स्टेटमेंट के अनुसार अगर देखा जाए तो जितना एज धुसकी होगा उतना ही एक्सपेंसिव होगा मगर ब्लू लेवल में कहीं भी एज स्टेटमेंट नहीं है फिर भी ये 28,000 रुपीस दाम ह और धामाल से भी करा है चलिए इसी को आज हम लोग अनवक करेंगे और इसके बादे में धेर है लोग लगा आपके साथ शेयर करेंगे इसका पलइट का इसका फ्लिबर का और इसका आफिर शेल पंड को साड़ा इंफɑन को साबुशन के दोंगा चलिये आगे बरते है और देख लेते हैं, Blue Label का Unboxing and Review. दोस्तों, उस से पहले मैं एक रिकोस्ट करूंगा, इफ यू वांटे तो कंड़क्त अनी शॉट आफ ट्रेनिंग वित मी, प्लीस कॉंटक्त अन्थीस नंबर. I can come to your place anytime. So, welcome back. Johnny Walker Blue Label, और इसका सबसे वारा खासियत है कि ये एक ब्लेंडेट विस्की है और फिर भी 28,000 इसका प्राइस है. और ये चारो तरफ से गोल्ट बेटल से नावाज आ गया है. जैसे कि 6 Lain Monde Selection Crane Golds, 3 Double Golds at the San Francisco Spirit Competition. और काफी सरा मेटल से ये इसको नावाज आ गया है, तो हम लोग उतना डिटेल में नहीं जा रहा है. इसमें हम आपको तो अनबॉक्सिंग दिखाएंगे, उससे पहले और था इंफरमेशन अबाउट जॉनी वाकर Blue Label. तो फिर आएए जानते हैं कि Blue Label इतना एक्स्पेंसिव क्यों है. Blue Label को रिक्रियेट करिया गया था. 19th Century का जो बेस्ट विस्की है, उसी को इसमें बेसिकली ब्लेंड किया गया है. वेरी रिरिस्ट और फाइनिस्ट विस्की को इसमें ब्लेंड किया गया है. अगर देखा जाए तो इसमें 80% जो है वो है मॉल्ट विस्की और बाके 20% जो है वो रेगुलर ब्लेंडेट स्कॉच विस्की. तेस्टिंगली मॉल्ट रिच पीटी और फ्लेवरी विस्की को पाने के लिए 19th Century की रिरिस्ट विस्की को इसमें डाला गया था. शुरुआते दिनों में जॉन वाकर, मिस्टर जॉन वाकर यानि जॉन वाकर कमपनी का जो ओनर था, वो हाइली वैलियूट कस्टमर्स के लिए जो फाइनेस्ट विस्की था अपना उसको अलग सा रखा करते थे, बाद में जाके उसको एक आउंस्टेंडिंग ब्लेंड में करने के लिए और जिसमें ज्यादा तर वो चुनते थे, फाइनेस्ट हुस्की और रेरेस्ट हुस्की जो अपना ही फैक्टरी का रिजर्व में था, और हर एक हुस्की को specially mature किया जाता था, जब तक उसका perfection ना है, और हुस्की को तब तक यूज नहीं किया जाता है, जब तक वो complexity, वो जो taste है, वो जो aromas है, वो desire level तक ना पहुच रहा है, तब तर यूज नहीं किया जाता है, और इसी के current, John Yoker Blue Label has been held a masterpiece of the blenders art, और Blue Label में highest quality ingredients, pure scottish spring water, जो बहुत ही essential aromas के लिए, और best malted barley को mix करके ये, whiskey को produce किया गया है, और साथ-साथ, Highland whisky इसको भी यहां पर used किया गया है, to contribute destinative flavor, and as I mentioned you earlier, that it is blended with 80% of malted whiskey, और malted barley whiskey, तो obviously इसको जब डिस्टिल किया गया है, तब pot still method में distill किया गया है, अब pot still method में जब डिस्टिल किया जाता है, तब वो जो copper pot होता है, वो एक, एक यूनिक flavor deliver करता है, एक distillation process की माध्यम से, तो वो ज्यादा तर इसमें है, इस blend में है, जो आपको flavor में असर करता है, जब आप sip करेंगे तब, और साथ-साथ, इसको dark warehouse में, oak barrel में, finest oak barrel में, mature किया जाता है, सालो साल, इसका flavor, इसका aroma, इसका color को लाने के लिए, हाला कि यह थोड़ा सा artificial color इसमें मिला हुआ है, मैं आपको बाद में बता हूँगा, तो एचिव करने के लिए, और एक unique product एचिव करने के लिए, सालो साल रखा जाता है, इवन कहां जाता है, कि इसमें जो blend है, वो 40 years old whisky भी है, तो definitely यह कमाल है, सबसे बड़ा बात आपको सुनकर हैरान हो जाएंगे कि 1000 cask में, 1000 blended cask में से सिर्फ एक blend को चुना जाता है, इस कुष्टी को बनाने के लिए, तो सोचे कितना difficult job है यह जब master blender करता है, और यही contribution and element beautiful को unique बना देता है, भीर से अलग कर देता है, इसी के कारण Alexander ने, यानि John worker का जो son है, Alexander ने 1888 में एनुस किया था कि our blend cannot be bid, जो इस blue label की नीचे की तरफ लिखा हुआ है, तो चलिए, इसको फिर हम लोग unbox करते हैं और इस से हम लोग कुछ और information गटर करते हैं, तो here is the unboxing, जैसे कि मैंने आपको पताया था कि यह मेरा एक दोस्ते उधार ल box का structure, जहां पर जोनी होकर, blue label blended scotch whisky लिखा हुआ है, और blend of our rarest whisky, जो मैं आप तक आपको मेंशन कर रहा था, और यह John worker and son's का नाम लिखा हुआ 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 है, जो पहले company का ओना हुआ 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 है, और उसमें थोरा से information यहां पर भी दिय बाता है, बड़े बड़े officer को पिलाया जाते है, बड़े बड़े celebrities को पिलाया जाते है, इन्वाइट ख़रके, खुद पीते हैं जो ओनर होते है, यह अनो का बात है, यह कोई बात नहीं, यहां पर देख लेता है, यहां पर एक information है, मैं अक्सर बोला करता हुआ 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 कोई भी उसके अब खड़िते हैं, तो information एक दम देख लीजिए, इसमें काफी सरे information होता है, जो पड़े लायक होता है, तो मैं बॉटल को पहले बहार निकल लेता हुआ, यह आपका बॉटल को पहले बहार लेका दो, और यह बॉक्स में, और यह हैं, बैक साइड, बैक साइ हैं, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, कि यह तो पहले slanted है, as like the others bottles, और इसमें एक blue hue है, अगर अब धियान करेंगे, तो यह bottle का जो color है, यह blue है, क्योंकि इसका नाम जो है, blue label है, इसलिए यह थोड़ा सा bluish color का bottle है, और यह जब whisky जब इसमें रहता है, तब यह greenish color का लग है, जो certificate of authentication है, और ठिक नीचे लिखा हुआ है, our brain cannot be beat, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, कि क्यों लिखा गया है, और यह traditional bottle के साथ, original design के साथ, एक अनुका चीज दिया जाता है, जो है cork, यह बहुत ही expensive cork, आपको दिया जाता है, जो दिया जाता है, जो आपको दिय Mr. Dundee का एक logo, और साथ में 1820, जो है, यह आपको established in 1820, जो यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे की तरफ देखे, तो यहाँ पर बहुत बड़ा बेश है, तो 750 bottle होने की नाते भी, यह काफी बड़ा दिखता है, इसको पहले हम लोग पोर करते हैं, और मैं जादा नहीं पोर कर हुआ हूँ, तो यह बन गया 30 ml, तो मैं तब तक bottle को side कर देता हूँ, अब चले के मेरे की तरफ रूप करते हैं, इसको नोजिंग भी लेते हैं, तो यह अंबर ब्राइट गोल्ड कलर का है, तो और इसमें, I'm not sure about, मगर इसमें लगता है की, कारमल को यूस किया गया है, इसक को बताते है की इसमें क्या का फ्लेवर है, जो बहुत इंप्रस्टिंग होने वाला है मुझे मालूम है, तो I'm taking a nose, It's a wonderfully smoky note, जो कमाल का आ रहा है यहां पर, और इसका कारन भी है क्योंकि, अगर देखा जाएं तो Scotland का चारो हिस्से का विस्की इसमें ब्लेंड है, जिसमें जादार मॉल्टट विस्की ही है, फिर भी जैसे कि लोलेंड, हाइलेंड, स्पेसाइड और आईले, यह चारो रीज फ्लेवर है जो इस पीटी नोट है, वो भी मुझे नोस के साथ मिल रहा है, इतसा फूरल नोट जो बहुती फ्लोरल मुझे लग रहा है और इसके साथ अपका ड्राय लेविंडर और थोड़ा लेग डेदी भी मुझे लग रहा है, रेसीन और लेमन पील का भी फ्लेवर आ मैं बोलुँगा थोड़ा और इंजी फ्रिबरा रहा है मगर वो जो है वह और जूस जासा जाता फिल्वर है ओ प्योर ओर इंज का जो फ्रेबर वो नहीं है तो अब जूस जैसा आपका फिल्वर रहा है तो ओवर ओल देखा जाए तो नोस में तो कमाल है बहुत इससारा फिल दोस्त थैंक यू सो मच पर गिविंग अचांस बान वट्स बढ़ देर्स बढ़ ओन स्था इससे मैं इसको सिप्लिया देर इस नो बन एफेक्ट यह सच में स्मूद इसकी अगर स्मूद इसकी का कोई पॉफेक्ट देफिन इसन है तो मैं बोलूंगा यह ब्लू लेबल है क कोई बोलता है को साइस इसमूदनेस के तो मैं उसको बोलूगा भाइ ब्लू लेबल है ब्लू लेबल पीओ तो आपको स्मूदनेस का इसास मेलेगा सच में बता रो एट्सवाइड स्कॉल डिंजरी द्रिंकेबल आपको ऐसास भी नहीं होगा आप पीते चलगे है पीते जले यह तो यह है इससे ज्यादा कुछ नहीं है बहुत माइड है तो यह तो मेरा फॉस्ट एक्स्पेस रा अब टेस्ट यानि पैलेट के अंडर में जो टेस्ट मुझे मिला वो फूल बॉर्ट इट है और माउथ कोटिंग है और उसमें मुझे ड्राइड प्लम विचिंट आप टॉफी एंड लिटल बिट आव स्मोकी हिंट मुझे मिला जब मैंने सीप किया था एंड ऑन्द फिनिश जॉनियो का ब्लू लेवल डेलिवर्स वट एवरी शुपर प्रीमियम विश्की शूद कॉंपलेक्सिटी एंड एलिगंस इंटर्वीं लाइक आली स्टेज में जो म करेंगे तब ना चानेंगे तो पीजिए का कभी भी जब मौका मिलेगा और इसको ऐसास करिएगा इस लग्जरी प्रोड़क्ट का एक ऐसा लग्जरी प्रोड़क्ट जो खरिदते तो है कोई भी विसकी इंथिसियस्टिक्स बट वह खुद भीदानिये सब को पिलाता है व कौन सा अंबोक्सिंग आप देखना चाहते है इस कॉक्टेल से इंडियर चानल पे और दोस्तों के साथ फ्रेंड और फैमिली मेंबर के तो शेर करना मद भूलिएगा और हो सकते एक लाइक भी दे दिजिएगा थैंक यू सो मच थैंक यू सो मुच फॉर वाचिं इस वीड आप दो नवी को सुझेट ग्सब्चेट घगिर्धन बाइक जा बात त विंगे खिए